Hello everyone, welcome to foundation classes by Amit. अगर आप CTET December 2023 के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लासेस आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसलिए अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को आप ऑन कर दें ताकि जब भी कोई क्लास अपलोड हो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट है, कोई इश्यू है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। साथ में हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारी application foundation classes by Amit को अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो आप डाउनलोड कर लें। इस पे आपको study material, mock test, practice set आपको सब कुछ प्रोवाइड करवाया जाता है। तो अगर आपने APPLICATION को डाउनलोड नहीं किया है तो APPLICATION को डाउनलोड कर लीजिए। APPLICATION का जो लिंक है वो भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप यहाँ से डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, मैं पर्सनली जो लिंक है आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये हमारी evs की पीवाईक्यू की क्लास नंबर 6 है, जिसमें मैं आपको अब तक 2011 से लेकर अब तक जितने भी CTET के अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं, पीवाईक्यू क्वेश्चंस आए हैं, मैं उनको कवर करवा रहा हूँ। तो ये हमारी एमसीक्यू सीरीज चल रही है और ये हमारी हमेशा के लिए चलती रहेगी। आप इन क्वेश्चंस को 100% कीजिएगा अगर आप CTET को क्रैक करना चाहते हैं तो। 2024 में आपके इलेक्शंस हैं, आपकी काफ़ी वैकेंसीज आनी है, CTET आपकी notification कभी भी अनाउंस हो सकती है, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका क्रैक हो तो आपको अभी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि हर साल देखिए 10 से 12 लाख बच्चे फॉर्म अप्लाई करते हैं, क्लियर सिर्फ 2 से 3 लाख बच्चों का मैक्सिमम बताया ये मैंने, मैक्सिमम इतनों का क्लियर होता है। रीज़न क्या है? समय से तैयारी को स्टार्ट न करना, रेगुलर स्टडी का न करना, रियल मटेरियल को न पढ़ना, ठीक है ना। तो आपको बेस्ट मटेरियल पढ़ना पड़ेगा, समय से तैयारी को स्टार्ट करना पड़ेगा। आप CTET के निकलने की वेट मत कीजिए, अभी से अपनी तैयारी को रेगुलर स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। इसको मैं रब कर देता हूँ। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, वह जंतु कौन सा है जो अपने कानों को अलग अलग दिशाओं में बहुत अधिक घुमा लेता है, जो बाहर की ध्वनि को इकट्ठा करने में भी उसकी सहायता करता है। देखिए मैं आपको बता चुका हूं, ये सारे आपके ओरिजिनल क्वेश्चंस हैं और ये मैं थ्योरी क्लासेस से इनको उठा के आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, ठीक है। तो आप अगर थ्योरी क्लासेस को देखना चाहते हैं ना तो आप APPLICATION को डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। इससे बेस्ट प्रिपरेशन और इससे बेस्ट मटेरियल आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, विद प्रूफ मैं आपको दिखा चुका हूँ, ठीक है। चलिए देखिए, लंगूर हो गया, स्लोथ हो गया, कुत्ता हो गया या फिर बाघ हो गया। हमसे पूछा है वह कौन सा जंतु है जो अपने कानों को अलग अलग दिशाओं में बहुत अधिक घुमा लेता है और जो बाहर की ध्वनि को इकट्ठा करने में उसकी सहायता करते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, यानी कि बाघ। अब इसकी एक्सप्लेनेशन को देखते हैं हम।
बाघ अंधेरे में छह गुना अधिक देख सकता है। कितने गुना? छह गुना अधिक देख सकता है। और ये भी आपका सीटेट के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इसी से बाघ को अंधेरे में रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। अब देखिए, कहने का मतलब क्या है, आसपास झाड़ी है और यहाँ पे आपका कोई जानवर, हिरन वगैरह कोई भी छुपा हुआ है, तो बाघ आपका यहाँ पे है, तो बाघ को इसके बारे में पता चल जाएगा, क्योंकि जो बाघ की मूछें हैं ना, वो हवा में जो कंपन होता है ना, उस कंपन को भांप लेती हैं और जो उसका शिकार है उसके शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता लगे, लगा लेती हैं बाघ की मूछें। और बाघ की मूछों से रिलेटेड भी आपका सीटेट के अंदर क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो आप इन चीज़ों को याद रखिएगा। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। कितने किलोमीटर? तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं। और यही हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि वह कौन सा जानवर है जिसके कान अलग अलग दिशाओं में बहुत अधिक घूम जाते हैं, जो बाहर की ध्वनि को इकट्ठा करने में उसकी सहायता करते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस कार्यकलाप को चुनिए जो अन्य कार्यकलापों से भिन्न है, यानी कि निम्नलिखित में से आपको भिन्न बताना है। ये मैं पहले भी करा चुका हूँ। सीटेट में जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो हमेशा रिपीट होते हैं। मैं आपको इतनी बेस्ट थ्योरी प्रोवाइड करवाऊंगा, एक सिंगल क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। जैसे मैंने अगस्त में जब हमारा एग्जाम हुआ था तब भी मैंने ये चीज़ बोली थी कि ईवीएस का एक सिंगल क्वेश्चन मैं बाहर नहीं जाने दूंगा, और एक सिंगल क्वेश्चन भी हमारी क्लास से बाहर नहीं था, यकीन मानिए आप, ठीक है। तो देखते हैं अब, चाय बनाना, तैरना, कंघी करना और आटा गूंथना। अब देखिए हमारा जो एनसीईआरटी है उसके अंदर एक चैप्टर है जल से रिलेटेड, तो इसमें जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए ना इस टाइप के, वो आपके जल से रिलेटेड ही हैं। अगर आप इनको अच्छे से देखते हैं, आप चाय बनाते हैं, चाय बनाने के लिए आप जल का यूज़ करते हैं, आप स्टार्टिंग में पानी डालते हैं, उसके बाद चाय पत्ती, फिर चीनी, फिर उसमें अदरक, इलायची जो भी आप डालते हैं, तो पानी का यूज़ है। तैरते हैं तो भी आपका पानी का यूज़ है। आटा गूंथते हैं तब भी आप पानी का यूज़ करते हैं। लेकिन जब आप कंघी करते हैं ना, तो कंघी करने का आपका पानी से कोई रिलेशन नहीं है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ना, आंसर नंबर क्या हो जाएगा, सी, कंघी करना, ठीक है। आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। हमारे देश के राष्ट्रपति द्वारा पांचवी की पुस्तक में दिए गए पाठ का शीर्षक बताइए। हमारे देखिए पूर्व राष्ट्रपति हुए हैं श्री जाकिर हुसैन जी, उन्होंने आपकी एनसीईआरटी की जो फिफ्थ क्लास की बुक है ना, उसमें एक पाठ लिखा है, यानी कि वो पाठ किससे रिलेटेड है, आपके जाकिर हुसैन जी से रिलेटेड है। तो उस पाठ का हमसे शीर्षक पूछा है कि उस पाठ का शीर्षक क्या है। तो देखिए आप, बूंद बूंद दरिया दरिया, मच्छरों की दावत, उसी से ठंडा उसी से गर्म, और फिर चला काफिला। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर सी, उसी से ठंडा उसी से गर्म। अब इसकी एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं हम कि भारत के किस पूर्व राष्ट्रपति द्वारा लिखी गई कहानी को कक्षा पांच की पुस्तक में लिया गया है। ये कहानी है जो किसके द्वारा, हमारे पूर्व राष्ट्रपति कौन है, डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे और भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। ये भी आपको याद रखना है कि भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे, डॉक्टर जाकिर हुसैन। और अगर हम वैसे राष्ट्रपति देखते हैं ना, तो वैसे तीसरे नंबर पर राष्ट्रपति थे हमारे डॉक्टर जाकिर हुसैन। फर्स्ट पे कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए, इनके द्वारा लिखी गई कहानी का शीर्षक है उसी से ठंडा उसी से गर्म। क्या है, उसी से ठंडा उसी से गर्म। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ये आपके आए हुए क्वेश्चन हैं, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करा रहा हूँ। यहाँ पे जो भी मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा ना वो ओरिजिनल पीवाईक्यू होंगे, यानी कि हंड्रेड परसेंट आपके आए हुए ही क्वेश्चन है ये। तो इन क्लासेस को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, अभी से अपने प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए, अपनी अलग से एक नोटबुक लगा लीजिए। और ये जो पीडीएफ है ना, जो ये पीवाई के क्वेश्चंस मैं आपको कराऊँ करा रहा हूँ, इनकी जो पीडीएफ है ये भी आपको APPLICATION में मिल जाएगी। आप वहाँ पे फ्री सेक्शन में जाइए, वहाँ पे आपको सीटेट के नाम से एक फोल्डर मिलेगा, उसके अंदर जो ये क्वेश्चंस हैं, जो ये पीवाईक्यू जो पीडीएफ है, ये भी मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इनके द्वारा इस कहानी में एक काल्पनिक पात्र, जिसे बोलते हैं फिक्शनल करेक्टर का प्रयोग किया गया है। उस काल्पनिक पात्र का नाम क्या है, उस काल्पनिक पात्र का नाम है बालिस्ते। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है क्या नाम है, बालिस्ते उस करेक्टर का नाम है जिनके ऊपर कहानी लिखी है किसने, हमारे पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक कार 1512 किलोमीटर की एक दूरी को 28 घंटे में तय करती है, तो इस कार की औसत चाल बताइए। हमें औसत चाल बतानी है, तो सीधा और सिंपल सा है, दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, चाल गुणा में समय। अब सीधा और सिंपल सा है, हमें क्या निकालनी है, चाल निकालनी है, तो चाल इधर आ जाएगी, आपका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, दूरी और बटे में समय, यही बनेगा ना। अब आपको कट करना है, 1512 आपने दूरी रख दी और नीचे आपका घंटे कितने हैं, 28, आप इसको कट कर दीजिए। और हमें देखिए मीटर पर सेकंड में आंसर चाहिए, तो मीटर पर सेकंड के लिए क्या करेंगे हम, पाँच बटे अठारह से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ये चीज़ मैं आपको थ्योरी क्लासेस में बता दूंगा, जब हम किसी भी चीज़ को किलोमीटर पर आवर को किलोमीटर पर आवर को जब हम मीटर पर सेकंड के अंदर कन्वर्ट करते हैं ना, तब हम क्या करते हैं, पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। और जब मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में चेंज करते हैं तब हम अठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये चीज़ मैं थ्योरी क्लासेस में आपको डिटेल से बताऊंगा, फिलहाल आप इतना ही याद रखिए। अब आप इसको कट कीजिए, अगर आप इसको कट करते हैं, आप दो से कर देंगे, दो एकम दो, दो चौका आठ, दो सात चौदह, बच गया एक, दो पंजे दस, दो छः बारह, फिर से जा सकता है टू से आपका, तो दो सते चौदह, दो तिया छः, दो सात चौदह, दो आठे सोलह, ठीक है, फिर से चला जाएगा। आप सात से करने की कोशिश कीजिए, आप सात से करेंगे तो नहीं जाएगा ये, सात पंजे पैंतीस चला जाएगा, सात एकम सात, सात पंजे पैंतीस, बच गया दो, सात चौक अट्ठाईस, और आप अठारह तिया चौवन और पाँच तिया पंद्रह, यानी कि पंद्रह मीटर पर सेकेंड। देखिए मैं आपको एज इट इज ऐसे ही करा रहा हूँ जैसे आप खुद पेपर को करते हैं। आप इसी तरह से कट करते होंगे ना, तो मैं कुछ भी रटता नहीं हूँ और ना ही मैं रटवाता हूँ। हम एकदम प्रोसेस से धीरे धीरे चलेंगे ताकि हर एक सिंगल स्टूडेंट को ये चीज़ें समझ में आएँ। अब किस तरह से हम काटते हैं, कैसे हमें काटना है, मैं एक सिंगल से सिंगल चीज़ आपको एकदम प्रैक्टिकली करवाऊंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर बी। आगे चलते हैं, हमारे देश के एक राज्य में परीक्षण करने पर यह पाया गया कि वहां के ग्रामीण क्षेत्रों के अधिकांश मकान मजबूत बांस के खंभों पर बने हैं। इनके लकड़ी के फर्श जमीन से लगभग तीन से तीन पॉइंट पाँच मीटर की ऊंचाई पर बने हैं। मकानों की दीवारें भी लकड़ी की बनी हैं। यहाँ भारी वर्षा होने के कारण मकानों की छतें सामान्यतः क्या है, ढालू हैं। यह कौन सा राज्य हो सकता है? अब सीधा और सिंपल सा है, यानी कि जमीन से कितना, आपके तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचा आपका घर बना है, ये जो आपकी जमीन है इससे लगभग तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचा, और जो छत है ना, छत उसको भी ढालू बनाया है ताकि पानी ना रुके। सीधा और सिंपल सा है भाई, जो छत है उसको तिरछा बनाने का रीजन क्या होगा, ताकि आपका वहां पे पानी ना रुके। तो हमसे ये पूछा है कि ये कहाँ के बारे में है, ये कहाँ के घरों की विशेषता है। देखिए आप, बिहार, असम, गुजरात और उत्तराखंड। और देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, आपकी बार भी पूछा गया था। मैं ये बता रहा हूँ आपको, एक एक सिंगल क्वेश्चन को मैं कराऊंगा, एक सिंगल क्वेश्चन भी आपका गलत नहीं होने दूंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर आएगा ना, आंसर नंबर बी आएगा, ठीक है। लेकिन इसके लिए आपको पहले क्या करना पड़ेगा पता है, पीवाईक्यू क्वेश्चंस के साथ साथ जो थ्योरी है ना, थ्योरी को भी रिवाइज करना पड़ेगा। और इस तरह से मैं थ्योरी को भी रिवाइज करवाता हूँ। जैसे पीवाईक्यू है, पीवाईक्यू के जस्ट बाद जो ये एक्सप्लेनेशन है ना, ये आपकी थ्योरी की एक्सप्लेनेशन है, तो मैं थ्योरी भी आपको खुद ही रिवाइज करवाता हूँ। ऐसा नहीं है मैं सिर्फ पीवाईक्यू दे दूंगा, सिर्फ आंसर बता दिया बात खत्म, नहीं, मैं आपको थ्योरी भी रिवाइज करवा रहा हूँ साथ के साथ। आपको सिर्फ आराम से वीडियो देखनी है, APPLICATION को आप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे मॉक टेस्ट, फ्री टेस्ट आपको सब कुछ प्रोवाइड करवाया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब एक्सप्लेनेशन को देखिए आप। हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर जमीन से दस से बारह फुट, अब दस से बारह फुट को जब आप कन्वर्ट करेंगे ना मीटर में, तो तीन से साढ़े तीन मीटर ही बनता है। तो एग्जाम में आपसे तीन से साढ़े तीन मीटर भी पूछा जा सकता है और दस से बारह फुट भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ये दोनों ही पूछे जा चुके हैं, ठीक है। इन्हें मजबूत बांस के खंभों पर बनाते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट पहचान है। कहाँ पे बनाते हैं? मजबूत बांस के खंभों पर। और ये घर अंदर से लकड़ी के भी बने होते हैं। तो ये कहाँ के बारे में है? आपके असम के बारे में। और जो करेक्टर है जिसने ये बात बताई है वो कौन है? आपका भूपेन। ये भी आप याद रखिएगा, क्योंकि चमेली वाली जो चैप्टर है ना, चमेली वाला जो करेक्टर है, इससे क्वेश्चन सीटेट में पूछा जा चुका है।
तो इसलिए आप करेक्टर को भी याद रखना। आपसे पूछा जाएगा असम के बारे में किस करेक्टर ने डेफिनेशन दी थी या किस करेक्टर ने बात की थी असम के बारे में, तो किसने की थी? आपके भूपेन ने। आगे देखते हैं, हमारे यहाँ बारिश भी बहुत होती है और बर्फ भी पड़ती है। हमारे यहाँ मकान पत्थर और लकड़ी के बने होते हैं। यह एक पहाड़ी इलाका है। अगर आपसे ये स्टेटमेंट पूछी जाती है तो आप जाएंगे मनाली हिमाचल प्रदेश के अंदर। ठीक है, आगे देखते हैं, हमारे यहाँ बारिश बहुत कम होती है, खूब गर्मी पड़ती है। हम लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं। घरों की दीवारें बहुत ही क्या होती हैं, मोटी होती हैं। इन दीवारों को मिट्टी से लीप पोत कर सुंदर बनाया जाता है। छतें कटीली झाड़ियों की बनी होती हैं। अगर आपसे ये चीज़ें पूछी जाती हैं तो आप बात करेंगे राजस्थान के बारे में, यानी कि राजस्थान के बारे में बात की जा रही है। और आपका करेक्टर का नाम क्या है? कांसीराम। आपको याद रखना है, चमेली भी याद रखना है, कांसीराम याद रखना है, भूपेन याद रखना है। कांसीराम बात करेगा राजस्थान के बारे में, चमेली बात करेगी मनाली हिमाचल प्रदेश के बारे में, और भूपेन बात करेगा असम के बारे में। ये सारी की सारी चीजें आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से तीन राज्यों के उस समूह को चुनिए जिनके समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर स्थित है। अब देखिए, आपको अच्छे से पता है ये क्या है, आपका अरब सागर है, और ये क्या है, आपकी बंगाल की खाड़ी है, यानी कि इसके किनारे स्थित है। तो कहने का मतलब ये हो गया ये वाले स्टेट आएंगे जो यहाँ पे स्थित है, इसके किनारे स्थित है। तो इस वाला तो खत्म हो गया। मैं आपको एक बार मैप के लिए मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, कम से कम दो क्वेश्चन आपके पूछे जाते ही जाते हैं। आपकी बार भी जब सीटेट हुआ था ना, आपके दो क्वेश्चन पूछे गए थे और दोनों एकदम इजी क्वेश्चन थे। अगर आपको अच्छे से मैप याद है तो, तो मैप की भी मैं आपको अच्छे से प्रैक्टिस कराऊंगा डिटेल से। अगर आप इसको अच्छे से देखते हैं तो ये क्या है आपका राजस्थान, ये क्या है आपका गुजरात, ये क्या है एमपी, यहाँ पे ये क्या है महाराष्ट्र, यहाँ पे ये क्या है कर्नाटक, और ये क्या है आपका गोवा। ठीक है, यहाँ पे ये क्या है केरल, ये क्या हो गया तमिलनाडु, यहाँ पे ये क्या है आंध्र प्रदेश, और यहाँ पे ये क्या है आपका तेलंगाना, और यहाँ पे ये छत्तीसगढ़, और यहाँ पे ये उड़ीसा, है ना। तो हमसे क्या पूछा है, बंगाल की खाड़ी वाले पूछे हैं। तो देखिए आप आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और केरल। अब केरल की वजह से गलत हो गया, क्योंकि केरल कहाँ पे है आपका, इस साइड में पड़ता है, यहाँ पे है ना केरल आपका ये वाला, तो इसलिए गलत हो गया। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और उड़ीसा, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। ये आपका आंध्र प्रदेश हो गया, ये आपका तमिलनाडु हो गया यहाँ पे, और ये क्या हो गया आपका उड़ीसा। और तीनों के तीनों कहाँ हैं आपके बंगाल की खाड़ी पर स्थित है। और यहाँ पे अगला देखिए आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और गुजरात की वजह से गलत हो गया, क्योंकि गुजरात का कहाँ है, अरब सागर की तरफ है। आंध्र प्रदेश, असम और तमिलनाडु, अब असम की वजह से गलत हो गया, क्यों? क्योंकि असम आपका ऊपर की तरफ पड़ता है, यहाँ पे ये है आपका असम, जो आपको चिड़िया के पक्षी की तरह दिख रहा है ना, ये है आपका असम, तो ये भी आपकी खाड़ी के पास नहीं है, तो इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा answer number B, Andhra Pradesh, Tamil Nadu और उड़ीसा। आगे बढ़ते हैं।
मिजोरम में ग्राम सभा पंचायत लॉटरी द्वारा खेती के लिए भूमि का आवंटन करती है। इस भूमि आवंटन में एक विशेष मात्रक जिसे टीन कहते हैं का प्रयोग किया जाता है। तो इस मात्रक का अर्थ क्या है? देखिए मिजोरम जो स्टेट है ना, वहां पे जो खेती की जाती है ना वो लॉटरी सिस्टम से की जाती है, यानी कि वहां पर जो जमीन है ना सबकी साझी जमीन है, वहां पे किसी का अधिकार नहीं है कि ये मेरी जमीन है ये मेरी जमीन है, नहीं, सबकी साझी जमीन है और लॉटरी सिस्टम के द्वारा खेती करने के लिए लोगों को खेती दी जाती है। अब उसके लिए एक विशेष मात्रक का प्रयोग करते हैं जिसे बोलते हैं टीन। तो हमसे टीन पूछा गया कि टीन क्या है। तो देखिए वह भूमि जिससे किसान एक टीन बीज प्राप्त कर सकता है, वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टीन बीज बोता है, वह भूमि जिसकी विमाई यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई 50 मीटर इंटू 50 मीटर होती है, वह भूमि जो लगभग एक हेक्टेयर यानी कि 100 मीटर इंटू 100 मीटर के तुल्य होती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी, यानी कि वह भूमि जिस पर कोई किसान एक टीन बीज बोता है उसे बोला जाता है विशेष मात्रक, जिसे बोलते हैं टीन। तो आपको याद रखना है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर बी। आगे एक्सप्लेनेशन को देखते हैं हम। वह राज्य कौन सा है जहां खेती लॉटरी के माध्यम से की जाती है? तो आपको याद रखना है मिजोरम। और आपकी बार जब सीटेट आया उसमें झारखंड ऑप्शन दे रखा था, तो जिसकी वजह से वो गलत हो गया था। यहां पर जमीन को साझा मानकर सब लोगों को बारी बारी उस जमीन पर खेती करने का मौका मिलता है। अब बात करते हैं एक टीन जमीन की, जो हमसे पूछा गया है एग्जाम में कि एक टीन बीज हम जितनी जमीन पर बोते हैं ना उसे ही एक टीन जमीन बोला जाता है। ठीक है, आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। झूम खेती के अंतर्गत झारखंड के किसानों द्वारा अपनाए जाने वाले तरीकों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो विचार करते हैं भाई, एक फसल कटने के लिए पश्चात जमीन को कुछ वर्ष तक खाली छोड़ देते हैं। हाँ, ये तो सही है भाई, मैंने बताया था ना, अगर जब हम झूम खेती करते हैं, झूम खेती करते हैं, जब हम नॉर्थ ईस्ट में मैक्सिमम आपकी की जाती है, तो वहाँ पे क्या करते हैं ना, फसल काट दी, फसल काटने के बाद उस जमीन को कुछ समय के लिए खाली छोड़ देते हैं ताकि फिर से क्या हो जाए, आपकी उपजाऊ हो जाए। खरपतवार बांस आदि को उखाड़कर खेत में जला देते हैं, एकदम गलत है भाई, ऐसा तो नहीं होता है। आगे बढ़िए, खरपतवार की राख खाद के रूप में कार्य करती है। हाँ ये सही है, मैंने आपको बताया था जो स्टार्टिंग के जो खरपतवार होती है या आपके जो भी पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, जो पेड़ पौधे वगैरह, तो उनको जब काटते हैं तो उनको जला देते हैं और उनसे जो राख बनती है ना, वो राख ही आपकी जमीन को उपजाऊ बना देती है। आगे देखते हैं, जब जमीन खेती के लिए तैयार हो जाती है तो बीज बोने से पहले जमीन को कैसे गहराई में, कैसे बोला जा रहा है, उसे गहराई तक जोता जाता है। तो ये भी आपका गलत है, गहराई तक नहीं जोतते, उसे ऊपर हल्की हल्की जोतते हैं, हल्का हल्का ऊपर ऊपर, क्योंकि आपकी जो जमीन है ना वो पहले ही पोली हो जाती है। तो इसलिए आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए और सी। देखिए कहाँ पे है आंसर नंबर सी। ठीक है, बी भी आपका गलत है और डी भी आपका गलत है। आगे बढ़ते हैं।
हमारे देश में आदिवासी हजारों वर्ष पूर्व से कांस्य, जिसे हम बोलते हैं कांस्य, ब्रांच की बनी बहुत सी वस्तुओं जैसे बर्तन हो गई, मूर्तियां हो गई आदि का उपयोग करते रहे हैं। आज भी हम अपने घरों में कांस्य का उपयोग करते हैं। तो निम्नलिखित में से कांस्य के बारे में सर्वश्रेष्ठ कथन को चयन कीजिए आप। सीधा और सिंपल सा है, हमसे ये पूछा गया है जो कांस्य होता है ना वो किसका बना होता है, हमसे ये पूछा गया है। तो मैंने आपको कई बार बता चुका हूं मैं इस क्वेश्चन को, किससे बनता है आपका कॉपर प्लस में टीन से, और कॉपर को हम तांबा बोलते हैं, ठीक है। तो तांबा प्लस में टीन से बना होता है आपका कांस्य। तो देखिए कहां पे है, आयरन, लोहा और सिल्वर, चांदी आदि की कांस्य तत्व है, गलत है भाई, ऐसा तो नहीं होता है। कांसा एल्यूमिनियम, कॉपर और जिंक का मिश्रण है, ये भी गलत है। कांसा कॉपर जिसे तांबा और जिंक की मिश्र धातु है, ये भी गलत है। लास्ट देखिए आप, कांसा कॉपर यानी कि तांबा और टीन की मिश्र धातु है, ये होगा आपका करेक्ट आंसर, यानी कि आंसर नंबर डी आपका राइट होगा। आगे बढ़ते हैं। कन्नौज शहर इत्र के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? इत्र के लिए प्रसिद्ध है। इत्र को बोलते हैं हम सेंट, जो हम लगाते हैं ना, ठीक है, यानी कि जिसे सुगंध आती है आपको, ठीक है। तो कन्नौज शहर इत्र के लिए प्रसिद्ध है। यह शहर भारत के एक राज्य का जिला है, तो उसका नाम बताइए, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गुजरात या फिर महाराष्ट्र। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट, यानी कि उत्तर प्रदेश। कन्नौज कहाँ पे पड़ता है? आपका उत्तर प्रदेश के अंदर। आगे बढ़ते हैं। इत्र बनाने के लिए आप एक्सप्लेनेशन को देखिए आप, इत्र बनाने के लिए जो प्रसिद्ध जिला है ना वो आपका कन्नौज है, और कन्नौज कहाँ पड़ता है? आपका उत्तर प्रदेश के अंदर, मैं बता चुका हूं। और देखिए ये सारे के सारे ओरिजिनल है, मैं बार बार ये चीजें इसलिए बता रहा हूं कि आप ये मत समझना कि ये क्वेश्चंस ईजी हैं या ये क्वेश्चंस ऐसे ही हैं, ये सारे के सारे आपके सीटेट में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। मैं आपको 1500 के आसपास जो क्वेश्चंस है ना, जितने भी अब तक जितने भी क्वेश्चंस आए हैं, मैं हर एक सिंगल क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करवाऊंगा इस एमसीक्यू सीरीज के माध्यम से। आपको सिर्फ और सिर्फ वीडियोस को आराम से देखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कन्नौज में आसपास के इलाकों में ट्रकों में फूल भरकर लाए जाते हैं और फिर इनसे इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। केवड़ा, जो केवड़ा है ना, केवड़ा, केवड़ा भी आपकी सेंट ही होती है ना, इससे भी क्या आती है, आपकी सुगंध आती है, वो अपनी अपनी लैंग्वेज में बोल देते हैं। तो केवड़ा भी क्या है, आपकी एक प्रकार का इत्र ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फूलों का शुद्ध अर्क कहते हैं किसको? इत्र को। किसको कहते हैं? फूलों का शुद्ध अर्क कहते हैं किसको? इत्र को। यानी कि फूलों से मिलने वाला सबसे शुद्ध पदार्थ क्या है? आपका इत्र है। और फूलों का शुद्ध अर्क बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? फूलों का शुद्ध अर्क बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भारतीयों में त्योहारों का एक समूह जो पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। देखिए एक तो आपकी अमावस्या और एक होता है आपका पूर्णिमा। तो पूर्णिमा के दिन कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं वो हमसे पूछा गया है। तो देखिए आप, दिवाली, होली, महाशिवरात्रि गलत है भाई, जो दिवाली है वो आपकी पूर्णिमा को नहीं होती है। दिवाली, होली और रक्षाबंधन ये भी आपका गलत है, क्योंकि दिवाली फिर से आ गई, ये आपकी पूर्णिमा को नहीं मिलेगी। होली, रक्षाबंधन और गुरु नानक जन्मदिन ये आपका राइट होगा, क्योंकि होली भी आपको कब होती है? पूर्णिमा के दिन। रक्षाबंधन भी कब होती है? आपकी पूर्णिमा के दिन। और गुरु नानक जन्मदिन जिसे हम गुरु पर्व भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं?
गुरु पर्व, तो ये भी आपका कब होता है? आपका पूर्णिमा के दिन ही होता है। तो इसलिए जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। होली, गुरु नानक जन्मदिन और मकर संक्रांति, ये भी आपका गलत है। करेक्ट होगा आपका आंसर नंबर सी, होली, रक्षाबंधन और गुरु नानक जन्मदिन, यानी कि गुरु पर्व जिसे बोलते हैं हम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक रेलगाड़ी गांधीधाम से छह पंद्रह पर चलती है और सूरत सोलह पंद्रह पर पहुंचती है। दोनों स्थानों के बीच की दूरी 530 किलोमीटर है। तो रेलगाड़ी की औसत चाल बताओ। देखिए इस टाइप का जब क्वेश्चन पूछा जाता है ना, तो पूछने का रीजन सिर्फ और सिर्फ इतना है कि वो ये देखना चाहते हैं कि आपको 24 घंटे वाली जो घड़ी है ना, उसका ज्ञान है भी या नहीं है। सिर्फ और सिर्फ ये रीजन है पूछने का। और सेम फॉर्मूले पर हर बार पूछा जाता है question, same to same formula, formula तक चेंज नहीं करते। अब देखिए, अब 24 घंटे का मतलब क्या हो गया, देखिए ये आपकी घड़ी होती है, मैं आपको समझा देता हूं एक बार। इसमें यहाँ पे आपके 12 बजते हैं, आप ये मानिए सुबह के 12 बजे, यानी कि रात के जब आप जिसको 12 बोलते हैं ना, तो 12 बजे के बाद आपका नेक्स्ट दिन लग जाता है ना, तो वो आपका 12 ए एम होता है, जिसे जीरो जीरो लिखा आता है जब घड़ी के अंदर, कितना जीरो जीरो लिखा आता है, ठीक है। तो आपके 12 ए एम हो गए। अब यहाँ से जब स्टार्ट करते हैं तो 1 बजेगा, 2 बजेगा, 3 बजेगा, 4, 5, फिर आपका 6 बज जाएगा, फिर 7, फिर 8, फिर 9, फिर 10, फिर 11 और फिर 12। अब यहाँ पे दोबारा आपका 12 बज गए, यानी कि दिन के 12 बज गए आपके, तो आप दोपहर के 12 बोलते हो, बज गए। तो जो आपके 24 घंटे वाली घड़ी है ना, उसके बाद दोपहर के 12 बजे के बाद उसमें एक नहीं बजता, उसमें बजते हैं 13, 13, 14, 15 और यहाँ पे ये 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 और यहाँ पे ये 23 और यहाँ पे फिर लास्ट में आपके दोबारा से 24। 24 का मतलब हो गया आपके फिर से रात के 12 बजे, जिसको हम नेक्स्ट दिन बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप चार पंद्रह, चार पंद्रह, सोलह पंद्रह, सोलह पंद्रह का मतलब क्या हो गया, आप यहाँ पे आ जाइए सोलह बज के पंद्रह, यानी कि चार बज के पंद्रह मिनट, है ना। तो यहाँ पे आपकी यही नॉलेज देखी जाती है कि आपको 24 घंटे वाली घड़ी की नॉलेज है भी या नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन पे आते हैं हम, मैंने आपको समझा दिया है एकदम डिटेल से, आप समझ गए होंगे। अब क्वेश्चन को देखिए आप, अब सीधा और सिंपल सा है, चार पंद्रह पर आप गाड़ी पहुंची है, यानी कि शाम के चार पंद्रह, और चली कितने बजे थी, सुबह छह पंद्रह पे चली थी। कितना समय लिया टोटल आपके दस घंटे ले ली गाड़ी ने। अब हमसे पूछा है रेलगाड़ी की औसत चाल, वही फॉर्मूला सेम, दूरी क्या होती है आपकी, चाल गुणा में समय। अब यहां से चाल निकालनी है तो चाल क्या हो जाएगी, दूरी बटे में समय। अब दूरी कितनी गिवन है आपके पास, 530 किलोमीटर, समय कितना आया आपके पास 10, एक से एक काट दो, तिरपन किलोमीटर पर आवर। एकदम इजी सा क्वेश्चन था। आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, तीन खाद्य पदार्थों का ऐसा समूह कौन सा है जिसे प्रत्येक सदस्य में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में होता है, यानी कि लौह तत्व ज्यादा से ज्यादा होता है। और हमने पढ़ा था लौह तत्व से रिलेटेड एक एनीमिया, है ना। जब आपके शरीर में किसकी कमी हो, हीमोग्लोबिन की कमी हो, और हीमोग्लोबिन में क्या होता है, आपका आयरन होता है। और इसका ओवरऑल मतलब क्या हुआ, आप, आपके शरीर में रक्त की कमी है। तो रक्त की कमी जब होती है तो उसको बोला जाता है एनीमिया, ठीक है। तो यहाँ पे एनीमिया से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि तीन खाद्य पदार्थों का ऐसा समूह कौन सा है जिसके प्रत्येक सदस्य में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में होता है। तो देखिए आप, पालक, गुड़ और आंवला, पालक, आंवला और टमाटर, गुड़, बंद गोभी और आंवला, पालक, प्याज और टमाटर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट, पालक, गुड़ और आंवला। इसके अंदर जो आपका आयरन होता है ना, आपके जो आयरन क्या बोलते हैं, लौह तत्व, जो आपका लौह तत्व होता है वो प्रचुर मात्रा के अंदर पाया जाता है, ठीक है। तो देखिए ये आपके क्वेश्चंस थे। हम इस तरीके से मैं आपको जो पीवाई के क्वेश्चंस है ना, अब तक जितने भी आए हैं, मैं हर एक सिंगल क्वेश्चन आपको कराऊंगा। आप आराम से वीडियो को देखते रहिए, अभी से अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए। एक रात में कभी भी जंग नहीं जीती जा सकती है, हमेशा इस चीज़ को याद रखिए। आपको अपनी स्टडी के लिए अगर आप चाहते हैं ना कि आपको जॉब मिले, आपका सिलेक्शन हो, तो आपको अभी से रेगुलरिटी बनानी पड़ेगी, ठीक है। अपने आप को बाकी लोगों से अलग करना पड़ेगा, कुछ अलग से सोचना पड़ेगा। तो इसलिए आप चैनल से जुड़े रहिए, आराम से वीडियो को देखते रहिए। एक सिंगल क्वेश्चन मैं आपका बाहर नहीं जाने दूंगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अगर आपने APPLICATION को डाउनलोड नहीं किया है तो आप APPLICATION को डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करके इंस्टॉल करके जब आप फ्री सेक्शन में जाएंगे आपको CTET का फोल्डर मिलेगा, तो वहाँ पे जो मटेरियल है मैं प्रोवाइड आपको करवा दूंगा। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। Thank you.